हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे au small finance bank से personal loan के बारे में। एक सब्सक्राइबर उन्होंने पूछा हुआ au small finance bank में मुझे personal loan apply करना है तो क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा और क्या हमारी मंथली किस्त जाएगी, साथ ही साथ क्या एलिजिबिलिटी लगती है और क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो सारी चीज़ें इन डेप्थ में डिटेल से बात करते हैं। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर। और यहाँ हम आ चुके हैं अपने भाई मेन पेज पर, AU small finance bank की मेन पेज पर हम आ चुके हैं। और यहाँ पे हम लोग आज बात करेंगे personal loan के बारे में, personal loan fulfil your dreams. ठीक है, यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पे फीचर्स देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ यहाँ इन, इनका जो EMI Calculator है उसमें आपको पता चल जाता है कि कितने हज़ार का, जितने हज़ार का आप लोन ले रहे हैं और उतने साल कितने उसमें कितने सालों में आपका ब्याज कितना लगेगा और उसमें इंटरेस्ट कितना जाएगा। ठीक है, तो सारी चीज़ें पता चल जाएगी। बड़ा इंटरेस्टिंग है, चलिए समझाते हैं सब कुछ। ठीक है, तो पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम लोग समझ लेते हैं। ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा मिनिमम रिक्वायरमेंट प्ले करता है। तो एलिजिबिलिटी जो आप यहाँ पे देखो, इंडिया के रहने वाले होनी चाहिए, आपकी जो एज होनी चाहिए तेईस साल से साठ साल के बीच में होनी चाहिए। You can available personal loan minimum repayment tenure of twelve month and maximum repayment. ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक साल से लेकर के पाँच साल तक का लोन मिल जाता है और कितने लाख का, दस लाख तक का, जो कि बहुत बड़ी बात है। ठीक है, आपने पर्सनल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझ लिया। आपकी एज कितनी होनी चाहिए, तेईस से साठ के बीच में होनी चाहिए। आप एक साल से पाँच साल के लिए लोन apply कर सकते हैं। कितने लाख का, दस लाख का लोन apply कर सकते हैं। इंडिया के रहने वाले होने चाहिए। चलिए अब हम इनका E M I calculator use करते हैं। मान लेते हैं कि जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उन्हें दो लाख का लोन चाहिए। ठीक है, मतलब कि दो लाख का लोन चाहिए। यहाँ पे अमाउंट डाल देते हैं दो लाख, तो दो लाख का उन्हें लोन चाहिए, दो लाख, ये पच्चीस हज़ार हुआ। अरे दो लाख भाई पड़ जाए यार, दो लाख क्यों नहीं पड़ा? यहाँ पे हमने अमाउंट डाल देते हैं दो लाख, तो स्लाइडर ही का यूज करना पड़ेगा भाई। ठीक है, अरे भाई स्लाइडर का यूज करो। ठीक है, यहाँ पे ऐसे यूज करेंगे तो हम लोग का यही काम नहीं करेगा। ठीक है, दो लाख एक हज़ार का मान लेते हैं लोन हमको चाहिए। और क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पे हमें लोन पड़ेगा, तो मान लेते हैं कि हमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा पंद्रह या सोलह परसेंट का, सत्रह परसेंट का, क्योंकि मैक्सिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे चल रहा है। और हमें लोन कितने सालों के लिए चाहिए, पाँच सालों के लिए चाहिए। ठीक है, सीधे हमने भाई दो लाख का लोन पाँच सालों के लिए चाहिए। तो यहाँ पे अब हमें पता चल गया Principal Amount रहा हमारा दो लाख एक हज़ार रुपये, अट्ठानवे हज़ार उस पर हमें ब्याज लगेगा। टोटल टोटल जो अमाउंट हमें बैंक को पे करना पड़ेगा वो दो लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ बाईस रुपये लगेगा। अब यहाँ पे हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें कितना पर ईयर लग रहा है, सत्रह परसेंट लग रहा है। ठीक है, और हमारी ड्यूरेशन कितनी है, पाँच साल है, तो हमारी मंथली EMI कितनी जाएगी, चार हज़ार नौ सौ पंचानवे रुपये जाएगी, जो कि बहुत ठीक है। अगर हम इस चीज़ को देखो, अब साठ सीधे हम इसको लेते हैं तीन सालों के लिए, तो जिसमें हमें अब टोटल जो बैंक को ब्याज देना पड़ रहा है वो छप्पन हज़ार रुपये देना पड़ रहा है, ठीक है। अब हमें टोटल जो बैंक को पेमेंट करनी पड़ रही है दो लाख सत्तावन हज़ार रुपये करनी पड़ रही है। अब जो हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट कितने सालों के लिए, तीन सालों के लिए, अब मंथली किस्त हमारी कितनी जा रही है, सात हज़ार एक सौ छाछठ रुपये जा रही है। अब थोड़ा और कम करते हैं, मतलब कि सोच रहे हैं कि इसको भाई बीस सालों में मतलब कंप्लीट कर दें, ठीक है, बीस साल बीस महीने में कंप्लीट कर दें। तो हमारी अब ये वन पॉइंट सेवन ईयर्स के लिए हमारी किस्त बनती है, जिसमें हमारी ग्यारह हज़ार छः सौ ग्यारह रुपये हम लोग की मंथली किस्त जाती है, और जिसमें हमें जो टोटल ब्याज देना पड़ रहा है वो इकतीस हज़ार दो सौ उनतीस रुपये हमें टोटल ब्याज देना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये आप चीज़ समझ गए होंगे। तो बीस महीने में हमें कंप्लीट कर दे रहे हैं और जल्दी से जल्दी अपना लोन चुका ले रहे हैं। तो ये चीज़ आपको दिमाग में चढ़ गई होगी। अब यहाँ पे देखो आपको नो कलेक्ट्रल फीस भी देखने को मिलती है। ये चीज़ EMI कैलकुलेट करके मैंने आपको समझा दिया है। तो ये इसके EMI Calculator के लिए आपको AU finance bank के ऑफिशियल पेज पे आना है, ठीक है, और यहाँ से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अदरवाइज दूसरा EMI Calculator की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जो कि आपके लिए यूज़र फ्रेंडली है और इसी तरीके से काम करता है और उसमें और भी ज़्यादा चीज़ें डिटेल से आपको पता चलती हैं। तो अब हम आ चुके हैं यू, यहाँ पे आपको कोई भी कोलेटरल फीस नहीं लगती है, ठीक है, कोई भी मिनिमम डॉक्यूमेंट्स, आपके documents Aadhaar card, PAN card और आपकी यूटिलिटी बिल और बैंक स्टेटमेंट लगती है, बस ये चीज़ें लगती हैं, ठीक है, आपको मैंने पढ़ के बता दी। और यहाँ पे आपको एफर्ट एफर्टलेस लोन है, आपको ऑनलाइन लोन अप्लाई कर देना है सीधे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्लाई नाउ का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आप जाकर के आपको सीधे अप्लाई कर देना है और भी कुछ नहीं करना है, अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है और तुरंत ही आपका लोन अप्रूव अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं लोन स्टेप स्टेप की कि किस तरीके से लोन हमारा बैंक में आएगा। आपको क्लिक करना है अप्लाई नाउ के बटन पर, वेरिफिकेशन योर डिटेल, मतलब कि अपना नंबर वंबर डालना है, फाइनेंशियल डिटेल, ठीक है, ये सारी चीज़ें। Check your pre approved offer, ठीक है, आपका चेक योर अपना जो प्री अप्रूव्ड ऑफर है उसको चेक करना है ये, ठीक है। उसके बाद आपको अल्टरनेटिव ऑप्शन सेलेक्ट करना है, you can visit your nearest branch, ठीक है, आपके पास कोई भी अदर, आपके पास कोई भी आसपास कोई ब्रांच हो तो उसके नियरेस्ट ब्रांच पे जाकर कंफर्म करना है। और personal loan applicable for formalist and with the associate for the staff, ठीक है, वहाँ के स्टाफ से आपको बात करनी है, देन आपका लोन आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। और यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स जो हैं वो आपको ऑनलाइन ही फिल करनी है, बस आपको आसपास कोई भी AU bank का जो ब्रांच हो वहाँ पे जाकर के आपको कंफर्म कर लेना है, एक बार उनको दिखाना है जाकर के, तो वो आपको वहाँ से वेरिफिकेशन देंगे, तो वहाँ पे जाकर के आपको चीज़ें कर लेनी है। यहाँ पर अगर हम फीस एंड चार्जेस की बात कर लेते हैं तो आपको प्रोसेसिंग फीस चार परसेंट लगती है। No charges of for the administration and documents पर आपको कोई चार्जेस नहीं देना। स्टैम्प ड्यूटी आपके ऊपर डिपेंड करती है आप किस स्टेट पे हो। ओवर ड्यू इंटरेस्ट, ओवर ड्यू आपका interest three percent per month के अकॉर्डिंग लगता है आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर, ठीक है। Pre payment for pre payment of foreclosure charges आपका ट्वेल्व मंथ में पाँच परसेंट लगता है, ट्वेल्व मंथ और यहाँ पे बात करें if paid after twelve month तो आपको तीन परसेंट लग जाता है, ठीक है। ये है एयू बैंक का सारा चिट्ठा इट्ठा, ठीक है। और यहाँ पे आपको बहुत सारे मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिल जा रहे हैं। What is a personal loan, where can personal loan be used, what is the maximum loan amount, ठीक है। Can I get personal loan, how can get personal loan immediately, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं जो कि आपके माइंड में क्वेश्चन चल रहे होंगे, तो यहाँ पे इनके ऑप्शंस को भी पढ़ सकते हो। हाँ, personal loan के एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, does not personal loan offer tax benefit, ठीक है। तो ये भी आपके माइंड में होता होगा कि personal loan ले लेंगे तो मैं हमें टैक्स में बेनिफिट देखने को मिल जाएगा, तो ये भी आपके माइंड में जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके कंप्लीट हो जाएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।